हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पे। आज का हमारा विषय है कि आपको तुलसी का पूजन कार्तिक मास में कैसे करना चाहिए। तो सबसे पहले आप ये जानते ही होंगे कि तुलसी को साक्षात माता लक्ष्मी का स्वरूप माना गया है। भगवान श्री हरिविष्णु की पत्नी माता लक्ष्मी के रूप में तुलसी जी का पूजन किया जाता है एवं कार्तिक मास की Ekadashi को तुलसी विवाह आयोजित किया जाता है, जिसमें भगवान श्री हरि विष्णु के साथ माता तुलसी का विवाह किया जाता है। इसलिए तुलसी का कार्तिक मास में पूजन की बहुत बड़ी महत्वता है। तुलसी का पेड़ जहाँ भी लगा होता है वहाँ पे पवित्रता आती है एवं उस घर में साक्षात भगवान श्री हरि विष्णु माता लक्ष्मी के साथ विराजते हैं। यदि आपके घर में तुलसी का पौधा साफ सुथरा एवं फल फूल रहा है तो आपको खुश हो जाना चाहिए, क्योंकि यह एक बहुत ही शुभ संकेत है। अब आइए जानते हैं पूजा के लिए हमें सामग्री की क्या क्या ज़रूरत होगी। तुलसी पूजन के लिए आपको सबसे पहले एक थाली चाहिए, एक लोटा जल, हल्दी, सिंदूर, धूप, दीप, फूल, अगरबत्ती एवं एक घंटी। अब आइए पूजा विधि की ओर नज़र डालते हैं। तो आप तुलसी का पूजन तो कभी भी कर सकते हैं, किंतु यदि आप कार्तिक मास में भोर में उठकर सूर्योदय से पहले ही तुलसी के पास एक दीपक जला देते हैं तो यह एक बहुत ही शुभ चीज़ मानी जाएगी और आपके लिए यह बहुत सौभाग्य का कारण भी बन सकती है। आपको दिया जलाने के पश्चात जो लोटे का जल है वो तुलसी जी को अर्पित करना है। आपको जिस मंत्र का जाप करना है वो मंत्र है तुलसी त्वं नमस्तुते। एक बार फिर से सुनिए, तुलसी त्वं नमस्तुते। इस मंत्र का आप यथासंभव जाप कर सकते हैं, किंतु यदि आप 11 बार जाप करेंगे तो यह शुभ माना जाएगा। उसके पश्चात माता तुलसी को आप हल्दी चढ़ाएं, धूप दीप नैवेद्य जलाएं एवं जो घी का दीपक है उसे तुलसी जी को दिखाएं और फिर घंटी बजाते हुए उनका आवाहन करें। उसके बाद तुलसी जी से हाथ जोड़कर दिल से घर में सुख शांति एवं समृद्धि बनाने की प्रार्थना करें। इसके पश्चात आपको संध्या बेला में भी तुलसी माता के पास एक दीपक ज़रूर जलाना है। आप घर के मंदिर में दीपक जलाने के पश्चात माता तुलसी के पास एक दीपक तो ज़रूर जलाएं और यदि आप 5 दीपक भी जला सकते हैं तो यह भी शुभ है। आइए जानते हैं इस पूजा का आपको लाभ क्या मिलेगा। तो मैं ये बता दूं, जो भी व्यक्ति तुलसी का पूजन करता है उसके घर में सुख संपत्ति एवं धन्य धान्य की वृद्धि होती है एवं उस व्यक्ति का सौभाग्य बढ़ता है।
यदि आप तुलसी जी का पूजन रोज करते हैं तो आपको यज्ञ के बराबर पुण्य मिलता है। या फिर आप ये भी जान सकते हैं कि जितना पुण्य आपको यज्ञ एवं हवन करके मिलेगा वो सिर्फ आपको तुलसी पूजन करने से ही मिल जाता है। माता तुलसी का दर्शन करने से पाप कट जाते हैं एवं मोक्ष की प्राप्ति होती है। एवं यदि आप तुलसी के माले से माता लक्ष्मी के मंत्रों का जाप करेंगे तो आपके घर में धन्य दान की और भी ज़्यादा वृद्धि होगी। तो वीडियो यहीं तक था। हमारा वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें एवं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हमारे चैनल पे ऐसे ही उपाय और आते रहते हैं एवं सपनों के मतलब भी हमारे चैनल पर बताए जाते हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर हमारे परिवार से जुड़ सकते हैं। राधे राधे।